इस नमस्कार दोस्तों क्या से हैं आप सभी लोग आप सभी का स्वागत है मेरे चानल प्रोचिन में गेमर में और आज की वीडियो कोई गेम प्लेव वीडियो बिल्कुल भी नहीं है अब वापिस आएगा ऐसी कोई आशा तो बिल्कुल भी नहीं और नहीं नहीं गेम मतलब आ रहें बहुत चारी जैसे कि चला आज ट्यूमिट के साथ उत्रेंगी आप देख सकते कि एक नमबर तो आफ लेन हो चुका है दिखी रहा है चार नमबर आफ लेन हुआ है नहीं और तीन नमबर जो कॉरी पर उत्रा मेरे प्लेन से उतरने तक मेरे मरने तक इतना टाइम हो गया उसके बावजूद भी व उधर ही खड़ा था यह फिर जोन ने उसके कर दिया पता नहीं अब टीम मेट तो उतारता नहीं यह प्लेन वाले धक्के मार के हमको वहां से बाहर निकलते तो बॉट पर गुस्ता निकाला और इन दोनों को उधर ही छोड़के आ थे ना तो बॉट जो है इन दोनों को मार तो मैंने इन दोनों को रिकॉल कर लिया और एक को ऐसे गाड़े पर सुरक्षा का वर्च in भाष को एन में आयेगा तो मेरे में से पहले इस पर ऐसे लिए मैंने इसको रख लिया अब मैं इसको लेकर ऐसे इधर उदर लूट करने के लिए जाता हूँ पहले तो इस इंचेंट रोइन पर लूट की बाद में इधर पूचिंग के आया मैंने स्क्रीन डूकरिंग बीच में बंद कर दी थी क्या दिखाऊंगा इसको इतनी HP में भी इतना धोडाला इसको पूर अलब बंदा आया था सुनू इसकी बाते हैं कि अधरी कि अधरी कि अधरी कि अधरी कि पिछली मेंस की घटना के बाद मैंस किसी को कॉलोई ने करता अधरी कि बात ऐसे ही चल रही होती है तभी यह कुछ ऐसा बोलता है इसको मसुनके मेरे साथ आप भी पुरा हिल जाओगे अधर वाइन मिलिटरी जबी गया नियुक्त भाइव तु पबजी खेल रहा है बदला बीजी आमाइग खेल रहा है और तु मिलिटरी बेस कभी उत पुत्रा नहीं भाई यह कैसे होंगा यह कौन सा चमतका रहा है मेरा इसके उपर से विश्वास हट गया मेरो को यह पक्का रैंग पुशर या फिर क्याम पर लग रहा था इसलिए मैंने अपने के अपने लिए कुछ गणून का जुगार कर लिया मेरो को दोनों की दोनों य अरो मेरे में आ गया तो मैंने उसको मार दूसरी एवंपर उठाई और इसको भी मार दिया ज़ाट गांच चालाएगा मुन ना तो इसको भी मारने के बाद अब एक बंदा जो है तामने आले दिवार के पीछे बढ़न बढ़ रहा था मेरों को लगा यार यह मेरे पे इसको मार दिया वहां कैम्पिंग करेगा तो यह फन मिलेगा अब इधर मैं धूनने के लिए तो और कुछ लूट बाट तभी एक बंदा जो है सस्तेने से करके इधर पेटी लूट रहा है भाई मैं इधर बंदेने किसी की पेटी बने तो पेटी लूट रहा है शरम नहीं आत अंदर पर देखें तो यह फैकरने के बजाए यह फिर मुझे से क्धर चुनिर के आज wheat क्या करता मेरे कोमालों नहींतु नहीं पता नहींता के अंदर कोई भी मिनीए मिनकों को मैंने झता कि गर्वर्वर के अंदर कोई कोरे मैंने चापा मारते हैं लेकिन ही सामने किल अच्छा खासा था तो इसका किल भी उठा लिया अब इसको नौक करने के बाद मैंने सुचा कि नहीं इसके उपर नहीं रच करते कोई कैमपर वेंपर हुआ तो मेरे को उधर ही दोड़ा लेगा है इसलिए मैंने पहले इस बीडिंग को च खतम अब इसको भी खतम करने के बाद और इसकी भी पेटी लूटने के बाद अब आगे शुन देखो खुदी देखो भाई अब इधर आगे में और धूनडा ठांडी लूटा पाटी लूट करने पढ़े ना बिना लूट का क्या होगा सामने एक बाट था तो उस बाट को कोई परशाद देही देते अब इधर आगे जाहिर हो थे दो बंद्य आ रहे थे जिसमें से एक को मैंने मार दिया दूसरे के बस फेड पढ़ गया गया अगर रिलोडिंग पर नहीं आती ना तो एक इस प्रेप में दो दो को उड़ा देता में अब इधर आते हैं मतलब उन हो गया चार नंबर जो कई पर नौक हो गया था वह अफलेनी हो गया अब हम होड़ ड्रॉप पर उत्र हमने मरे लेकिन यह मर गया बोट मुझे मारने है मैंने पहले हीलिंग कि और बाद में इस बोट चच्चा को भी प्रसाद ही दे दिया अब इन बोट चच्चा को मारने के बाद हम आगे उन तीनों घरों पर लूटने के लिए जाते लेकिन उदर एक बंदा गाड़ी लेके भागाते हो जाता है उसके पीछे एक बंदा फायर करता है तो मैंने उसको उपर फायर के हिट मार्क करके वज़े से तीन नंबर ने ड अब मैं इधर स्कोप इन करके स्काउट करने लग ज़ते हो क्या पता हो पीछे आया कि नहीं मालूम नहीं इसलिए मैंने पहले स्कोप इन करके स्काउट किया आपके लिए पाच उसी का सवाल जो मैं नहीं देने वाला खुदी जाके खरीद लो अप्शन एक घासों में के हम दोनों की पेटी बना डालेगा आपको क्या लगता है जो अप्शन आपको लगता है कमेंट में जाके लिखे लेकिन लिखे ज़रूर मैं तो इस केमपर से बच गया लेकिन मेरा टीमेंट नहीं बच पाया अब मैं हो गया था बहुत जादा पैनिक और पैनिक सिच्चेशन में हर कोई गलतिया करता है यह पता है सभी को अब मैं यहां से बाहर कैसे निकलू इस केमपर से बचू कहां से इसकी लोकेशन भी मेरे को पता नहीं थी अब मेरा ध्यान अपने हेल्ट पर ही था लेकिन बंदा यहां पर चुपके बैठा था जाते हैं मेरे अगर दिनी पर यहां को स्मोप करना न कोजने और गया कुछ बात करेगा लेकिन इसने कुछ बात करेगा नहीं मैं और इसको इसने ऐसे मार गया वाह मतलब कितना बड़ा क्यामपर नो बड़ा था ये और को अकड़ भी रहा था मैं इतना अगर प्रो होता ना तो इसको उधर ही जापे घुश के मारता लेकिन मैंने सोच लिया कि भाई बंदे तो गदे और अपन इतने प्रो नहीं ह है अब इदर एक और गाड़े जाती है मैंने सोचा कि चलो भाई बाटफायर करते अब 4-4 बंदे हैं एक बंदे का बाटफायर सुनके आना तो चाहिए मैं तो जाता हूं यार मेरे को पता है बंदा हम घरमें लेकिन फिर भी मैं लड़ने जाता हूं लेकिन में पूरी आने दो मरगे जो मरगे एक गाड़ी वो इधर उल्टे पड़े हुए थी और दूसरी गाड़ी तो बाहर किसने पार्क करके रखे थी अभी नहीं दिखेगी बाद में दिखेगी मैंने सुचा कि यार इधर कोई कियां पर weirdest होते हैं भाई इस गेम में मतलब कियां परों का गहां ठीकर ना यह कैम परों लोग ज्यादा शूप खेलते रहिए लेँ अब इन दो चार ऐसे बंदे तो हैं जो खिलते ही नहीं है बंदा या तो इसको e-sport के लिए खिलेगा या फिर मतलब यूट्यूब पर कंटेंट बनाने के लिए खिलेगा ठीक है ना ऐसे मज़े के लिए भाइफ़न के लिए फैट के लिए कोई ने ख Taiwanese लेक वाला अभी धर 00 कि बंदा था मैंने 况 ट्रमेट को मारक कर दिया अगर मैं सीदा कूद जाता तो मैं मर सकता था अब सिमेट के एंगल में तśmy mettre up प Trinity एदर आ गया तो मैंने टिममर्स को मार्क लगा टिममेट नहीं इसको मार से लंग लउंग से मार दिया आप मुझे लगा इर अच्छा टीमेट यह मिलटा बे उत्रा अलेकर नहीं च्ख्याइट इसलिए मैंने पेटी लूटी ने पेटी से हट गया ताकि सको फीटे दे सुखो इसलिए मैं मैंने पेटि की voluntini अब देखो एक माँ इधर मैंने एक क्वगी के आए ता में मैं एक बांगी करें तो इधेर एक लीज्द कर ढें आए तो आपको आपकर में पता चलेगा इस वीडियो की आफिर internet आपको पता चलेगा एक और बंदा आता है अपने बग्गी लगी और सीधा मेरे शिकार में आ जाता है सिदा मेरे में गुझ गया इसको मैंने खतम कर दिया अब इसको खतम करने के पाद इसकी पेटी भी मैंने पूरी लूटी डाली अब मेरे पास रिसोर्स बहुत ज्यादा कम थे तो मैंने यहाँ से उसकी स्नाइपर उठा लिए उसको एमर देदी अब मुझे लगा यह मारेगा तो मैं इधर आ गया इधर पाढ़ पर फाइट चल थी हाँ मैं इधर उपर जाता grabsuu अब होता को क्या साय मैं जैसे उपर यटा मुझे यह दिखता है हो कि अवो मेरा क्या होगा मैने पहले एक में बंदे को नथ क्या फैने हो गफिर से फिर से दूसरे बंदे को नख क्या मैंने पहले मारा दिया और वह देखो अभी तक लेट के मारा रहा है अगर्ण नदर तो लगे गए दर तो इतना लगे गई तीन तीन बंदे इसने पता ने मेरे हैड कैसे चिपकाया मेरे को मालूम नहीं की सश्ते निशे भाई हैड कैसे मारा इसने भी यह जाता तो मुझे बचा सकता था लेकिन यह उदर ही चुप चब चुपके बैठ गया कि नहीं भाई मैं तोने बचाने वाला आड़े भाई हम लोग टीम है रिस्क हो तो नहीं आता समझ में आता है रिस्क ही नहीं है उसका पहले से शड़न सो चुका उसके दो बंदेनो तिसरा राने उसको और मте उसकी ऊपर पुश करहा है वो मुझे आसे मिनया रहा देखी लो कोई अर इसको मार ने के रीए तुल तो नूब्ड़े ये क्या है उधर में बग्गी लेकर आया था एक एन्मी वे बग्गी लेकर आया था और इधर दो-दो बग्गी पीछे एक डास्या हम बग्गी से गए थे पेट्रोल इसमें इतना सारा है हम बस पाहड पार किये हैं लोग कोने ज्यादा कोई पर फिंट है तो मैंने इसको सिधा रिपोर्ट कर दिया किसी काम का नहीं बंद है इसको बैन ही मारना चाहिए ऐसे बंद को इसकी वज़े से मुझे से बंद वाफिस न मिले भाई फिर तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही मुझे अपना और दिमाग गरम नहीं करवाने का है तो अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक किजिए अपनी दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना और मैंने जो वीडियो में सवाल पूचा था उसका जवाब मुझे कमेंड में जरूर बताना कम से कम पता तो चलेगा कि कितने बंदे वीडियो दे झाल में जरूर नटख से बंदे प्लेख से वीडियो में से तो प्लेगा कितने बंदब में जरूर कितने व offenses औरूर कितने जरूब oitलोगी झाल